ये प्यारी सी स्टोरी एक आदमी की है जो उसके सपनों को वो देखता है और फिर वो आगे क्या करता है। एक बार एक पत्थर तोड़ने वाला व्यक्ति होता है जो पहाड़ के पत्थरों को तोड़ता था, जिसके बाद उसे मजदूरी मिलती थी। उसी से उसका जीवन और रोजी रोटी चलती थी। वह दिन रात मेहनत करता रहता था। एक दिन वह व्यक्ति सामान्य दिनों की तरह काम पर गया और पत्थर तोड़ने लगा और वो मजदूरी करके घर वापस लौटने लगा। घर लौटते लौटते रास्ते में उसने देखा कि पहाड़ तोड़ने वाले व्यक्ति ने सोचा, मेरी ज़िंदगी ऐसे ही कटेगी क्या? मैं रोज़ पहाड़ तोड़ता हूँ, मजदूरी करता हूँ, थोड़े पैसे मिलते हैं, घर जाता हूँ और मेरा जीवन व्यतीत हो जाता है। वापस से मैं अगले दिन जाता हूँ, काम पे लग जाता हूँ। काश मैं भी बड़ा आदमी बन जाता और मेरी ज़िंदगियाँ भी खुशियों से भर जाती। यह सोचते हुए व्यक्ति पूरे रास्ते यही सोचता रहा और घर आ जाता है। घर आकर खाना पीना खाकर आराम से सोने चला जाता है। साथ ही अपने बड़े होने की बात सोचता है कि काश मैं भी बड़ा आदमी बन जाऊँ और मेरे पास भी बहुत सारे पैसे हों। और उसको नींद आ जाती है, वह सो जाता है। जैसे ही वह व्यक्ति नींद में जाता है, उसे सपने दिखने लगते हैं। वह अपने सपने को वह व्यक्ति में देखता है कि उसके सामने एक बहुत बड़ा सा बंगला है, जिससे वो सैकड़ों की संख्या में नौकर काम कर रहे हैं और वो आराम से सो रहा है। बड़ा सा बंगला को अपना सपना देखकर वह व्यक्ति सोचने लगता है कि काश इस बंगले का मैं मालिक बन जाऊँ। जैसे ही व्यक्ति बंगले को देखकर उसके मालिक बनने की इच्छा करता है, तुरंत ही वह व्यक्ति उस बंगले की मालिक बन जाता है। यह व्यक्ति देखकर वह बहुत खुश हो जाता है, बंगले का मालिक बन सोचता है कि अब मैं बहुत बड़ा आदमी बन जाऊँ। इतने में ही व्यक्ति उस बंगले के बाहर से निकलता है और उसको एक आवाज़ सुनाई देती है। आवाज़ के कारण वह व्यक्ति बंगले के बाहर आता है और वह देखता है कि उसके बंगलों के सामने वह बहुत बड़ा राजनेता बन जाता है, अपनी रैली लेकर जा रहा होता है। रैली से वह राजनेता हजारों के बीच में खड़ा हो जाता है और अपने हाथों को हवा में लहरा रहा होता है, जिसे देखकर हजारों की संख्या में व्यक्ति ज़ोर ज़ोर से नारे लगा रहे थे और उसे सम्मान दे रहे थे। राजनेता को देखकर वह व्यक्ति अपने मन में सोचता है कि काश मैं नेता बन जाऊँ और मैं भी मामूली इंसान से एक बड़ा राजनेता बन जाऊँ। उस व्यक्ति को सोचने मात्र से ही वो तुरंत राजनेता बन जाता है, जिसके पीछे हजारों की संख्या में लोग खड़े होते हैं और लोग उसके नाम का नारा लगा रहे थे। यह देखकर व्यक्ति खुश हो जाता है। राजनेता बनने के कारण व्यक्ति रैली में होता है, बीच सड़क पर रैली करने के लिए जाता है, जिसको तेज़ धूप लगती है और धूप लगने के कारण उसको पसीना आने लगता है।
और वो घर आता है और फिर वो सोचता है कि अरे मैं तो धूप में खड़ा था तो मुझे तो बहुत पसीना आ रहा था। इतने में व्यक्ति सोचने लगता है वो राजनेता से कि काश अब मैं सूरज बन जाऊँ, जिसका कोई राजनेता भी कुछ बिगाड़ नहीं सकता। वह व्यक्ति सोचने लगता है कि मैं अब जल्दी से सूरज बन जाऊँ। इतना ही वह सोचते सोचते उसको ये लगता है कि जो मैं सोचता हूँ वो पूरी दुनिया में होता रहता है। सूरज बनने से ही वह व्यक्ति अपने आप को बड़ा मानने लगता है और पूरी दुनिया को वो अपनी रोशनी देने लगता है। और यदि वह रोशनी ना दे तो वो पूरी दुनिया में अंधेरा सा जाए। वो सोचता है कि काश मैं सूरज बन गया, अब मैं पूरी दुनिया मेरे मुट्ठी में रहेगी। जब व्यक्ति सूरज बन के पूरी दुनिया को देख रहा होता है तो थोड़ी देर में उसके सामने बादल का झुंड आ जाता है, जिसके कारण उसकी रोशनी ज़मीन तक आ जाती है, आ नहीं पाती है। और वह व्यक्ति सोचने लगता है, सूरज से भी क्या बड़ा बनना, मुझे तो बादल बनना चाहिए जो सूरज की रोशनी को भी रोक सके, काश मैं बादल बन जाता। जब व्यक्ति बादल बनने की सोचता है तो तुरंत बादल में बन जाता है। बादल बनने के बाद व्यक्ति सोचता है, अब मैं सबसे बड़ा हूँ। बादल बनने के बाद भी कुछ व्यक्ति के आसपास बहुत बड़ा तूफान आ जाता है, जिसके कारण बादल भी इधर उधर बिछड़ जाते हैं। और वह सोचने लगता है कि अब मेरे सामने कोई नहीं टिक पाएगा, अब तो मैं बादल बन चुका हूँ। वह सोचता है कि अब मैं हवा बन जाता हूँ, तो वह तुरंत हवा बन जाता है। हवा बनने के बाद भी अपने आप को बड़ा और ताकतवर मानने लगता है, क्योंकि उसे कोई छू नहीं सकता। कुछ देर में कहीं से किसी जगह पहुँच जाऊँगा। हवा बनने के बाद भी व्यक्ति अपने आप को बड़ा मान रहा होता है और बहुत खुश रहा होता है। इतने में कुछ देर में हवा उड़ते उड़ते व्यक्ति के पास आता है और एक तूफान का झोंका बनकर पहाड़ की तरफ चला जाता है, लेकिन वह पहाड़ को रत्ती भर भी हिला नहीं पाता। तूफान और पहाड़ का यह दृश्य देखकर व्यक्ति सोचने लगता है, अरे तूफान से भी बड़ा ये तो पहाड़ है, क्योंकि इतने बड़े पहाड़ को तूफान ने तो कुछ हिला नहीं सका। अब व्यक्ति सोचता है कि काश मैं पहाड़ बन जाऊँ। जैसे ही पहाड़ बनने की सोचता है वह तुरंत पहाड़ बन जाता है। पहाड़ बनने के बाद व्यक्ति सोचने लगता है कि अब इस दुनिया में मेरे से बड़ा कोई नहीं, मैं ही सबसे बड़ा हूँ और मैं जो चाहूँ वो कर सकता हूँ और उससे मुझे कोई कुछ नहीं कर सकता। जब पहाड़ बनने का व्यक्ति को एहसास होता है तो उसके शरीर के अंग में कोई तकलीफ पहुँचा रहा होता है। वह अपनी नज़रें घुमाकर देखता है तो सारे इंसान पहाड़ के पास हैं। वह पहाड़ के पत्थर को अपनी छेनी हथौड़े से तोड़ रहा होता है।
जैसे तैसे जैसे तैसे वो अपने सपने को पहाड़ के ऊपर देखता है और उसको दर्द का एहसास होता है और वह व्यक्ति परेशान होने लगता है और चिल्लाने लगता है। कुछ देर बाद अचानक से उसकी नींद खुलती है और वो जग जाता है। इसके बाद व्यक्ति सोचने लगता है कि इस दुनिया में सबसे बड़ा पहाड़ भी नहीं है, क्योंकि वह छोटे छोटे इंसान अपने औजारों से उस पहाड़ को भी तोड़ देते हैं। इसके बाद वह व्यक्ति सोचने लगता है, दुनिया में कोई भी व्यक्ति, कोई भी चीज़ बड़ा छोटा नहीं होता, सब अपने स्थान पर मज़बूत और ताकतवर होते हैं। कुछ समय बाद व्यक्ति को अपने सपने के बारे वह सोचता है कि पूरी दुनिया में ऐसा कोई भी नहीं है जो किसी भी चीज़ को बदल नहीं सकता। इस प्रकार व्यक्ति अपने सपने में पूरी तरह विचार करने के बाद मन ही मन अपने को कोसता है कि ना कोई महल बड़ा, ना राजनेता बना बड़ा, ना धूप बड़ी, ना बादल बड़ा, ना कोई पहाड़ बड़ा। यदि बड़ा है तो इंसान, जो इंसान तूफ़ान के रास्ते को भी बदल सकता है और मज़बूत कर सकता है और पहाड़ के टुकड़ों को भी तोड़ सकता है। इस प्रकार उसको समझ में आ गया कि जो व्यक्ति कोई भी चीज़ की इच्छा करेगा तो वो एक ना एक दिन ज़रूर।